हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका यूट्यूब के नंबर वन pharmacy चैनल पे। सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे drugs classification mechanism of action hashtag 5.3, जिसमें हम कौन सी drug कैटेगरी कवर करेंगे। सो इसमें देख लेंगे Anti-Psychotic Drugs का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। सो देखिए, Anti-Psychotic Drugs के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को समझने के लिए आप, आपके लिए सबसे पहले जानना होगा dopamine के बारे में। आपको dopamine क्या होता है, देखिए ये एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर होता है जो कि हमारी बॉडी में प्रिपेयर होता है। देखिए your body makes it and your nervous system use to send message between different nerve cell. अब ये बॉडी प्रिपेयर करती है और नर्वस सिस्टम की डिफरेंट नर्व्स के थ्रू इसको स्प्रेड करती है थ्रू आउट द बॉडी। देन देखिए क्या dopamine का जो मेन फंक्शन होता है, dopamine को एक तरह का chemical messenger भी कहा जाता है। देखिए इसका मेन फंक्शन होता है जो हमारी बॉडी, हमारे माइंड को focus प्रोवाइड करना, हमारे हम किसी चीज़ पे focus कर पाते हैं dopamine की वजह से। एंड फाइंड थिंग्स इंटरेस्टिंग, जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं उनको करने का आपका मन करता है बिकॉज आपकी बॉडी में dopamine रिलीज होता है, जिससे आपको वो चीज़ें जो है वो अच्छी लगने लगती हैं। कोई भी इंटरेस्ट हो सकता है आपका, सिंगिंग, डांसिंग, म्यूजिक या कुछ भी, जो भी आपको अच्छा लगता है, तो इट मीन्स आपकी बॉडी में dopamine सेक्रेशन वो इंक्रीज कर देता है, जिससे आपको इंटरेस्टिंग लगने लगता है, pleasure फील कराता है, खुश आप फील करते हैं dopamine के होने की वजह से। ये बिग पार्ट प्ले करता है अपने human ability to think and plan. किसी भी तरह की थिंकिंग एंड प्लानिंग में, किसी भी तरह की चीज़ को प्लान करने में सबसे मेजर रोल प्ले करता है dopamine. बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर है ये। और देखिए dopamine लेवल इन ब्रेन के बारे में अगर हम देखें तो dopamine का लेवल डिक्रीज या इंक्रीज दोनों ही लेवल जो है dopamine के, change in level, change in dopamine function in brain plays a vital role in behaviour and experience associated with Psychosis. तो अगर सिंपल लैंग्वेज में हम देखें तो dopamine हमारी बॉडी में एक बैलेंस्ड लेवल पे होना चाहिए, dopamine कम भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। इसकी ये इसके चेंज इन लेवल के कारण बहुत सारे जो, बहुत सारे डिसफंक्शनिंग जो है वो बॉडी में देखने पड़ते हैं, जो हम अभी हम आगे देखेंगे। तो इसी, इसी के लेवल में चेंज होने के कारण Psychosis जैसी कंडीशन जो है वो एक्सपीरियंस करनी पड़ती है पर्सन को। सो देखिए dopamine has four major pathway by which it affect the brain. तो चार बेसिक पाथवे होते हैं जिसके थ्रू dopamine अफेक्ट करता है हमारे ब्रेन को। सबसे पहला जो उसमें पाथवे है वो है Mesolimbic Pathway. जो ये मेसोलिम्बिक है रीजन जो है ब्रेन का, देखिए ये क्या होता है, हाइपर एक्टिव होता है schizophrenia में। जो भी schizophrenia कंडीशन होती है उसमें ये बहुत ज़्यादा हाईली एक्टिव फॉर्म में होता है और ये mediate करता है positive symptoms ऑफ Psychosis जैसे Delusion एंड Hallucination.
तो देखिए पॉजिटिव सिम्टम का मतलब ये अच्छे सिम्टम्स नहीं है, बट ये सिम्टम जो है ये लेस हार्मफुल होते हैं पर्सन के लिए। ये सिम्टम्स में आ सकता है Delusion एंड Hallucination, पर्सन जो है वो भ्रम की स्थिति में आप कह सकते हैं वो लाइफ स्पेंड करता है अपनी। सो इसको एक तरह से पॉजिटिव सिम्टम्स का नाम दिया गया है। Mesolimbic Pathway जो कि हाइपर एक्टिव होता है schizophrenia स्टेट में। ना देखिए सेकंड पाथवे है मीसोकॉर्टिकल पाथवे। इसमें क्या होता है, ये ये पाथवे schizophrenia स्टेट में ये अंडर एक्टिव फॉर्म में होता है, मीन्स ये उतना एक्टिव नहीं होता है। देखिए रेड कलर से शो किया गया है। And mediate the negative symptoms of Psychosis. तो नेगेटिव सिम्टम्स कौन कौन से Psychosis के शो शो करता है? देखिए loss of motivation and social withdrawal. Person जो है उसको वो सोशल विड्रॉल अपने अब वो समाज से कटने लगता है, बहुत सारे फॉर्म में उसको बहुत सारे अनवांटेड थॉट्स आने लगती हैं। तो ये थोड़ा सा डेंजरस हो सकता है पर्सन के लिए, इसीलिए इसको नेगेटिव सिम्टम्स का नाम दिया गया है। मीसोकॉर्टिकल पाथवे में ये शो होता है। देखिए थर्ड पाथवे आता है नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे। नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे क्या होता है? देखिए ये पार्ट ऑफ एक्स्ट्रा, ये देखिए आपको दिखाया गया है नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे ग्रीन कलर से। तो ये part of extra pyramidal nervous system and regulate motor function. ये पाथवे देखिए आप कंफ्यूज नहीं होइएगा ये सारे ही पाथवे से। अगर आपको बेसिक डिफरेंस बताया जाए तो सबसे पहले हमने मीसो Mesolimbic देखा था ये ब्लू कलर से, जिसमें हमने बताया था कि ये हाइपर एक्टिव होता है रीजन। हाइपर एक्टिव होने का मतलब क्या है कि dopamine जो है बहुत ज़्यादा अमाउंट में सेक्रीट होता है, जिसके कारण जो पॉजिटिव सिम्टम्स हमने देखे थे Delusion एंड Hallucination. फिर ये वाला रीजन हमने देखिए मीसोकॉर्टिकल देखा था, इसमें हमने बोला था कि अंडर एक्टिव होता है, मीन्स dopamine बहुत ही कम मात्रा में सेक्रीट हो रहा है, जिसके कारण जो नेगेटिव सिम्टम्स हमने देखे थे Psychosis के वो होते हैं। तो आपको बस ये समझना है कि हमारे ब्रेन में जो dopamine का फंक्शन होता है वो बैलेंस्ड होना चाहिए, वो बहुत ही कम या बहुत ही ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वो बैलेंस्ड रहता है तो हमारी बॉडी में सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ही प्रॉपर तरीके से चलती रहती हैं। नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे जो है ये बेसिकली मोटर फंक्शन हमारी बॉडी की रेगुलेट करता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी देखिए, अगर dopamine की इसमें डेफिशिएंसी हो जाए इस नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे में, क्योंकि ये मोटर फंक्शन रेगुलेट कर रहा है, तो अगर ये कम मात्रा में है तो पर्सन जो है उसको डिस्टोनिया या पार्किंसन सिम्टम्स होने की संभावना होती है। इसमें देखिए पार्किंसन सिम्टम्स क्या होता है कि आपने देखा होगा जो ओल्ड होते हैं उनमें बेसिकली देखा जाता है, जो ओल्ड पेशेंट्स होते हैं उनकी बॉडी इस तरह से देखिए बेंड हो जाती है, वो प्रॉपर मूवमेंट नहीं कर पाते, प्रॉपरली चल नहीं पाते हैं, अपने बॉडी अपने जैसे वो पहले चल पाते थे उस तरह से वो नहीं चल पाते, थोड़ा बेंड होके चलने लगते हैं। और भी बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, इसको डिटेल में देखेंगे हम बाद में। फिर देखिए अगर अगर ये डेफिशिएंसी है तो पार्किंसन सिम्टम्स होने की संभावना होती है। अगर एक्सिस में है देखिए dopamine इस पाथवे में, तो इसमें क्या होता है कि हाइपर काइनेटिक मूवमेंट फेस करनी पड़ती है पर्सन को, जैसे टिक्स एंड डिस्काइनेसिया। ये भी आपने ओल्ड पेशेंट्स में देखा होगा कि उनकी बॉडी का कोई एक पर्टिकुलर पार्ट या तो उनकी बॉडी, उनका हेड हेड कंटिन्यूसली मूव करता रहता है, शेक होता रहता है। बहुत सारे ओल्ड पेशेंट होते हैं उनके हैंड में मूवमेंट देखी होगी, हैंड उनका हिलता रहता है, कंटिन्यूसली शेक करता रहता है। तो इस तरह से नाइग्रोस्ट्रेटल पाथवे में dopamine अपना रोल प्ले करता है।
ना देखिए फोर्थ पाथवे है ट्यूबरो इनफेंडिबुलर पाथवे। इसमें क्या होता है देखिए Dopamine इस पाथवे में क्या करता है, इनहिबिट करता है प्रोलैक्टिन रिलीज को। देखिए प्रोलैक्टिन जो है एक तरह का हार्मोन होता है जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड में, में बनता है, फॉर्म होता है, एंड then pituitary gland से वो हमारे आ, हमारी बॉडी में रिलीज होता है। सो Dopamine इसमें क्या करता है, प्रोलैक्टिन रिलीज को इनहिबिट करता है। क्या करता है देखिए प्रोलैक्टिन के क्या मेजर यूजेस होते हैं, एनेबल करता है मिल्क प्रोडक्शन, तो फीमेल्स में मिल्क प्रोडक्शन को ये एनेबल करता है। Then control sexual desires and regulate immune system, immune system को भी ये रेगुलेट करने का इसका बेसिक फंक्शन होता है। सो, इस पाथवे में बट क्या करता है, Dopamine इनहिबिट करता है prolactin release from pituitary gland. Now देखिए देख लेते हैं dopamine action and its receptors. So देखिए there five basic dopamine receptors होते हैं हमारी बॉडी में जिस पे Dopamine बाइंड होकर अपना एक्शन प्रोड्यूस करता है। D one, D two, D three, D four and D five. देखिए ये साइनेप्टिक वेसिकल्स होती हैं, ये प्री साइनेप्टिक नर्व है, ये पोस्ट साइनेप्टिक नर्व है, इसको हम साइनेप्टिक क्लेफ्ट कहते हैं। फिर ये प्री साइनेप्टिक नर्व में, ये साइनेप्टिक वेसिकल में देखिए प्रेजेंट है Dopamine, जहाँ से ये रिलीज हुआ। एंड then देखिए ये पोस्ट साइनेप्टिक नर्व पे Dopamine रिसेप्टर्स प्रेजेंट है, देखिए इस पे ये बाइंड हुआ और इसने अपना एक, एक तरह का सिग्नल प्रोड्यूस किया। सो इस तरह से इस बाइंडिंग होती है Dopamine की अपने रिसेप्टर्स पे। बट इसमें देखने वाली बात यह है कि D one and D two receptor जो हैं ये बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं साइकोटिक डिसऑर्डर्स में। इनके थ्रू इसकी इनके थ्रू बहुत सारे साइकोटिक डिसऑर्डर जो हैं वो मैनेज किए जाते हैं। एंड डी टू जो है वो मेन टारगेट होता है Anti-Psychotic Drugs का। अब देखिए अगर हम देखें फर्स्ट जनरेशन यानी टिपिकल्स एंटीसाइकोटिक का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, तो इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है ये ब्लॉक करते हैं dopamine D two receptor in almost all the areas of the brain. So देखिए जितने भी एरियाज होते हैं ब्रेन के, mesolimbic, mesocortical, nigrostriatal and tubero infundibular, ये सारे ही एरियाज ऑफ द ब्रेन में Dopamine डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कर देते हैं। देखिए Dopamine यहाँ से रिलीज तो होता है प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन से, बट पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन पे देखिए ये रिसेप्टर्स होते हैं Dopamine डी टू रिसेप्टर, जिस पे ये एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन ऑलरेडी बाइंड हो जाती हैं और Dopamine के बाइंडिंग को इनहिबिट करती हैं, जिसके कारण Dopamine जो है अपना एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर इफेक्ट नहीं शो कर पाता। सो जैसे देखिए हमने पहले बोला था कि Dopamine जो है वो हमारी बॉडी में एक बैलेंस्ड लेवल पे रिक्वायर्ड होता है, बहुत कम नहीं होना चाहिए वो हमारी बॉडी में, क्योंकि अगर वो कम होगा तो बहुत सारे रिक्वायर्ड एक्शन जो है बॉडी में वो नहीं हो पाते हैं। सो नेक्स्ट स्लाइड पे हम देखते हैं कि इसकी वजह से क्या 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 डिसएडवांटेज होती है अगर ये सारे ही रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा तो।
देखिए देखते हैं फर्स्ट जनरेशन टिपिकल्स के इफ़ेक्ट्स, क्या क्या इफ़ेक्ट्स आते हैं हमारी बॉडी पे इसके। फर्स्ट जनरेशन ने क्या किया, देखिए dopamine डी टू रिसेप्टर को इन सभी रीजन्स जो हैं ब्रेन के उसमें ब्लॉक कर दिया गया है, दिया है, जिसकी वजह से क्या होता है देखिए सबसे पहले मीसोलिम्बिक में आपको याद होगा ये रीजन जो है ये हाइपर एक्टिव होता है, मीन्स dopamine बहुत ज़्यादा अमाउंट में इसमें सेक्रीट होता है सिजोफ्रेनिया स्टेट में। सो अगर ये फर्स्ट जनरेशन टिपिकल ने यहाँ पर dopamine डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया है तो क्या होता है कि ये जो सिम्टम्स थे पहले हमारे Delusion एंड Hallucination ये रिड्यूस हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, जो कि एक तरह से बेनिफिशियल है। बट और बाकी रीजन्स पे अगर आप देखें तो मीसोकॉर्टिकल में आपको याद होगा कि ये रीजन जो है ये अंडर एक्टिव होता है, मीन्स dopamine जो है वो पहले से ही काफ़ी कम कंसंट्रेशन में होता है इस रीजन में सिजोफ्रेनिया केस के पेशेंट्स में। बट क्या हुआ है देखिए ये फर्स्ट जनरेशन टिपिकल्स ने और भी ज़्यादा कंसंट्रेशन कम कर दी है dopamine की, उसके रिसेप्टर को ब्लॉक करके। तो क्या है dopamine पहले से ही कम था और भी ज़्यादा कम हो गया है, तो वोर्सनिंग हो जाती है। देखिए नेगेटिव सिम्टम्स तो पहले से ही थे बट उन वो और भी ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, lack of motivation and social disengagement person को और ज़्यादा फेस करना पड़ सकता है इस इस केस में। फिर अगर आप थर्ड देखें, हमने देखा था नाइग्रोस्टेटल में, नाइग्रोस्टेटल में हमने देखा था कि अगर कम कंसंट्रेशन है dopamine की तो एक कौन से symptoms Parkinson's and dyskinesia symptoms जो है पर्सन को फेस करने पड़ते हैं। लास्ट अगर हम देखें तो ये हमारा था ट्यूबेरो इन्फेंडिबुलर पाथवे, जिसमें प्रोलैक्टिन को वो आप कह सकते हैं कि एक तरह से बैलेंस कर रहा था dopamine, बट क्योंकि इन्होंने dopamine डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया है तो dopamine अब नहीं बाइंड हो पा रहा है, उसकी कंसंट्रेशन रिड्यूस हो गई है, जिसके कारण ब्लड प्रोलैक्टिन लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाता है और बहुत सारे डिसफंक्शन जैसे galactorrhoea, gynaecomastia and sexual dysfunctioning dysfunctioning face करनी पड़ती है पर्सन को। सो देखिए अगर हम देखें सेकेंड जनरेशन एटिपिकल्स जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं एंटीसाइकोटिक कैटेगरीज में, तो इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है, ये ब्लॉक करते हैं dopamine D two receptors as well as serotonin receptor two A that is five H T two A receptors. So दोनों ही रिसेप्टर देखिए D two and five H T two A receptor दोनों ही रिसेप्टर्स ब्लॉक किए जाते हैं सेकेंड जनरेशन एटिपिकल्स के द्वारा। देखिए फिर आपको ध्यान से ये स्लाइड समझिएगा जो आपको समझाई जाएगी एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स क्यों बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो देखिए दो न्यूरॉन्स अगर हम अपने बॉडी में बात करें तो ये देखिए dopamine न्यूरॉन होता है, ये सेरोटोनिन न्यूरॉन होता है। बेसिक कंडीशन में क्या होता है देखिए सेरोटोनिन न्यूरॉन से सेरोटोनिन रिलीज होता है और वो कहाँ जाके बाइंड होता है, देखिए वो बाइंड होता है five H T two A receptor से, जो कि dopamine न्यूरॉन देखिए यहाँ प्रेजेंट होता है five H T two A receptor, serotonin receptor, जिस पे जब सेरोटोनिन बाइंड होता है तो वो क्या करवाता है, देखिए वो इनहिबिट करता है the release of dopamine. Dopamine का रिलीज जो है वो नहीं हो पाता है जब सेरोटोनिन बाइंड होता है अपने सेरोटोनिन सेरोटोनिन रिसेप्टर से, जो कि dopamine न्यूरॉन पे प्रेजेंट है। बट क्या होता है देखिए हम ये हमारी drug in atypical antipsychotic drugs क्या करती हैं, ये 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 क्या होती है, ये बाइंड हो जाती है। ये देखिए ये five H T two A receptor पे बाइंड हो जाती है, ब्लॉक कर देते हैं हम कह सकते हैं एक तरह से five H T two A receptor को, जिससे सेरोटोनिन जो है वो रिलीज तो होता है बट वो बाइंड नहीं हो पाता, मीन्स वो अपना एक्शन शो नहीं कर पाता, और जिसके कारण क्या होता है कि dopamine को वो इनहिबिट नहीं कर पाता है, द रिलीज ऑफ dopamine, और dopamine की कंसंट्रेशन जो है वो इंक्रीज हो जाती है। तो इसके कारण क्या होता है, देखिए एक तरह का बैलेंस इफेक्ट जो है, एक तरह का बैलेंस dopamine का मेंटेन रह पाता है हमारी बॉडी में। यही समझाया गया। देखिए एजेंट जो कि ब्लॉक करते हैं सेरोटोनिन रिसेप्टर को, इंक्रीज करते हैं dopamine का level in brain areas that is needed, जहाँ पर dopamine की ज़रूरत होती है वहाँ पर वो, वो उसकी नीड्स को फुलफिल करते हैं, इसीलिए मेंटेन करके रखते हैं balance of dopamine in brain. फिर देखिए लास्ट में एक और कारण है जिसकी वजह से एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स को बहुत ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। सो देखिए एटिपिकल एंटीसाइकोटिक ऐसे एजेंट्स होते हैं जो कि जिनकी डी टू रिसेप्टर पे बाइंडिंग बहुत ही परमानेंट नहीं होती, ट्रांजिएंटली एंड डिसोसिएट होते रहते हैं। देखिए बाइंड होते रहते हैं और फिर ये डिसोसिएट भी होते रहते हैं अपने इस डी टू रिसेप्टर से। बैलेंस लेवल हमारा मेंटेन रहता है dopamine का। देखिए binding of this agent with both the receptor lower the incidence of extra pyramidal side effect. तो जैसे हमने देखा था कि जो हम एटिपिकल एजेंट्स यूज़ करते हैं तो उसमें एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट होने के चांसेस होते हैं, नेगेटिव सिम्टम्स होने के चांसेस हमने देखे थे, वर्सनिंग हो जाती है। तो इस केस में क्या होता है कि जब एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स यूज़ किए जाते हैं तो वो जब जब उनको जब dopamine का लेवल ज़्यादा है बॉडी में तो वो बाइंड हो जाते हैं, जब dopamine का लेवल कम है तो वो अनवाइंड भी कर लेते हैं, अपने आप को डिसोसिएट भी करते रहते हैं रिसेप्टर से अपने आप को, जिसके कारण हमारे ब्रेन में एक तरह का बैलेंस क्रिएट हो जाता है dopamine के लिए, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल होता है। नेगेटिव सिम्टम्स को रिड्यूस हो जाते हैं उससे, ब्रेन एक्शन जो है वो इम्प्रूवमेंट होती है ब्रेन के एक्शन में as compare to that of typical agents. So thanks for watching. Next video में हम कवर करेंगे drugs classification and mechanism of action hashtag six, जिसमें हम डाययूरेटिक्स कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं।
ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LEARNINGPHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।